अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अखंड मंथन। आज आगे क्या होने वाला है कार्यक्रम में हम आपको बताने जा रहे हैं जो 20 अक्टूबर को जो सूर्य ग्रहण लगा है, इसका वैश्विक स्तर पर और भारत पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, इसी को लेकर के सुप्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य एस्ट्रो कपूर ने अपनी ज्योतिषी गणना प्रस्तुत की है और उनके अनुसार 20 अक्टूबर 2024 को जो सूर्य ग्रहण लगा था, इसके व्यापक प्रभाव अब आने वाले 6 माह में आपको देखने को मिलेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि 20 अक्टूबर 2024 को मंगल कर्क राशि में प्रवेश कर चुका है, जो पुनर्वसु नक्षत्र से संचालित हो रहा है। इस दिन की स्थिति विशेष रूप से महत्वपूर्ण मानी गई है क्योंकि भारत की वृषभ लग्न की कुंडली के अनुसार ये तीसरे घर को प्रभावित करता है। तीसरा घर ज्योतिषी दृष्टि से पड़ोसी देशों और अशांत स्थितियों की ओर संकेत करता है और इस विश्लेषण के अनुसार जो 20 अक्टूबर का जो ग्रहण, सूर्य ग्रहण लगा था, वो जो है भारत के लिए भी बड़ा विनाशकारी हो सकता है। एस्ट्रो कपूर के अनुसार भारत में दंगों और सामाजिक अशांति की संभावना बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और सरकार को इन स्थितियों से निपटने के लिए बहुत ही सचेत और सावधान रहने की आवश्यकता होगी। उनका यह भी कहना है कि मंगल और शनि के बीच का षडाष्टक योग यानी 60 डिग्री पर स्थित होना भी स्थिति को गंभीर बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। ये स्थिति संघर्ष और विरोध का संकेत दे रही है। विशेष रूप से सत्ता और प्रशासन के बीच जो है वो बहुत ही बड़े भारी विरोध की संभावना दिखाई दे रही है। इस संदर्भ में कुंभ राशि में शनि का वक्री होना और मंगल का मार्गी होना भी एक चुनौतीपूर्ण ग्रह स्थिति को जन्म दे रहा है। अब इसका जो प्रभाव है वो क्या पड़ने वाला है, और जैसा कि आप ये भी प्रश्न उठाएंगे, उठा भी सकते हैं कि जब ये अक्टूबर 20 अक्टूबर को ये सूर्य ग्रहण लगा है तो इसका आने वाले समय से क्या संबंध है। तो जैसा कि हम आपको पहले भी बताते रहे हैं कि जब भी सूर्य ग्रहण लगता है तो उससे 6 माह पूर्व और 6 माह की स्थिति में जो है उसका प्रभाव देखा जा सकता है। कई बार 6 माह पूर्व ही वो स्थितियां दिखाई देने लगती हैं और कई बार जो है वो ग्रहण लगने के 6 माह पश्चात ये स्थितियां दिखाई देती हैं। और इस बार भी 20 अक्टूबर 2024 को जो सूर्य ग्रहण लगा था उसको लेकर के ज्योतिषियों ने बाद में विश्लेषण प्रस्तुत किया है, क्योंकि उनके अनुसार इसका जो प्रभाव है वो बहुत ही व्यापक होने वाला है। भारत के संदर्भ में इस सूर्य ग्रहण को देखा जाए तो जो सत्ता पक्ष है उसके लिए एक चुनौतीपूर्ण समस्या उत्पन्न होने वाली है। जी हां, ये स्थिति सत्ता पक्ष में बैठे लोगों के लिए समस्याएं उत्पन्न करने वाला है और इसी के साथ अशांत तत्वों के कारण समाज में हिंसा और उग्रवाद की स्थिति भी उत्पन्न होती हुई दिखाई दे रही है।
ज्योतिषी दृष्टिकोण से कुंभ और कर्क राशियों की स्थिति उत्तर भारत और पश्चिम क्षेत्रों की ओर संकेत करती है। इस संदर्भ में उत्तर प्रदेश, बिहार, दिल्ली, हरियाणा जैसे राज्यों में दंगों की संभावनाएं हैं। पश्चिमी भारत के महाराष्ट्र और राजस्थान में भी सामाजिक उथल-पुथल के संकेत मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। जहां तक भूकंप की बात है तो भूकंप की आशंका हिमाचल प्रदेश और नेपाल के क्षेत्रों में दिखाई दे रही है और ऐसा माना जा रहा है कि हिमाचल प्रदेश का कोई, अ, हिस्सा या फिर नेपाल का कोई क्षेत्र जो है वो किसी बड़े भूकंप का केंद्र बन सकता है और इन्हीं क्षेत्रों में प्राकृतिक आपदाओं के गंभीर रूप से आने की संभावना दिखाई दे रही है। और भूकंप जब भी आएगा तो उसके साथ अन्य प्राकृतिक तूफान जैसी घटनाएं भी आपको देखने को मिलेंगी। 7 दिसंबर 2024 को मंगल वक्री गति में आ जाएगा। वक्री मंगल का अर्थ है कि ग्रह अपनी सामान्य दिशा से विपरीत दिशा में चलने लगेगा, जिससे भी अप्रत्याशित घटनाएं और उथल-पुथल होने के संकेत मिल रहे हैं। और ये स्थिति खाड़ी देशों और पश्चिमी देशों के लिए बहुत ही चिंतापूर्ण हो सकती है। जहां तक खाड़ी देशों और अन्य पश्चिमी देशों में, आ, जो बड़ी घटनाओं का सवाल है तो इस संदर्भ में ज्योतिषाचार्य एस्ट्रो कपूर का कहना है कि ये जो पूरा इलाका है ये परमाणु धमाकों से दहल सकता है। जी हां, इस क्षेत्र में परमाणु बम धमाके होने की अप्रत्याशित संभावनाएं दिखाई दे रही हैं दिसंबर माह में, जब मंगल जो है वक्री गति में आ जाएगा। और इसी संदर्भ में उनका कहना है कि मंगल के वक्र गति में आने के पश्चात युद्ध की स्थिति में विस्तार होगा और तनाव की वृद्धि पूरे वैश्विक स्तर पर देखने को मिलेगी। इसी के साथ उनका जो ज्योतिषी आकलन है उसके अनुसार उनका कहना है कि 20 अक्टूबर 2024 के बाद जो धातुएं हैं, विशेष रूप से जो सोना और चांदी है, इसकी कीमतों में भारी वृद्धि देखने को मिलेगी और विशेषज्ञों के अनुमान के अनुसार सोने और चांदी की कीमतें आसमान छूने लगेंगी। और जहां तक सोने की कीमतों के उछाल का सवाल है तो 2024 में नवंबर दिसंबर तक ये बयासी हजार से भी अधिक ऊपर तक जा सकता है, यानी बयासी हजार प्रति 10 ग्राम तक या फिर उससे भी अधिक ये कीमत पहुंच सकती है। और जहां तक वैश्विक बाजारों में आर्थिक संकट की बात है तो ये भी कोई सामान्य संकेत नहीं दे रहे हैं। इसके अनुसार भी वैश्विक बाजार में आर्थिक संकट देखने को मिलेगा और जो भारत समेत अन्य देशों को भी प्रभावित करने जा रहा है। शनि की दृष्टि वृश्चिक और सिंह राशियों पर पड़ रही है, जो पश्चिमी देशों में अशांति और संघर्ष का संकेत दे रही हैं। इसमें अमेरिका, यूरोपीय देश और पश्चिमी एशिया के देश शामिल हैं। इन देशों में युद्ध और सामाजिक उथल-पुथल के संकेत भी दिखाई दे रहे हैं।
अब मुस्लिम देशों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, तो खाड़ी देशों की स्थिति पर अगर विचार करें तो ईरान, इराक, सीरिया, मिस्र, कतर, कुवैत, लेबनान और जॉर्डन में अशांति और संघर्ष की अपार संभावनाएं देखने को मिल रही हैं। जहां तक इजराइल की कुंडली का प्रश्न है तो इजराइल की कुंडली के अनुसार उसकी स्थिति और भी गंभीर होती हुई दिखाई दे रही है। इजराइल और उसके पड़ोसी देशों के बीच तनाव और भी बढ़ने वाला है। भारत में दंगों और सामाजिक अशांति के जो संकेत मिल रहे हैं वो बहुत ही स्पष्ट संकेत मिल रहे हैं। इस स्थिति में सरकार और एजेंसियों का सचेत रहना आवश्यक है। जनता को भी अफवाहों से बचने और शांतिपूर्ण वातावरण बनाए रखने का प्रयास करना चाहिए। और इस संदर्भ में हमारा भी यही कहना है कि अगर भारत में दंगों की संभावना दिखाई दे रही है, आशंका दिखाई दे रही है, तो विभिन्न सुरक्षा एजेंसियों को इस समय अलर्ट पर रहना आवश्यक होगा। समाज के सभी वर्गों को मिलकर के काम करना होगा ताकि किसी भी अप्रिय घटना होने से बचा जा सके। कुल मिलाकर के ये कहा जा सकता है कि 2024 के ग्रहों की स्थिति भारत और विश्व में विभिन्न सामाजिक, राजनैतिक और प्राकृतिक घटनाओं की ओर संकेत कर रही हैं। ये एक चुनौतीपूर्ण समय हो सकता है जिसमें देशों को अपनी रणनीतियों को पुनः जांचने और तैयार रहने की आवश्यकता है। ज्योतिषी भविष्यवाणी के अनुसार यदि सरकारें और जनता सावधान रहें तो घटनाओं के प्रभाव को कम भी किया जा सकता है। तो दर्शकों, आज का ये एपीसोड यहीं तक। आपसे मिलते हैं अगले एपीसोड में। यदि कार्यक्रम को लेकर के आपका भी कोई बहुमूल्य सुझाव है तो आप उसे हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर हमें भेज सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।